Hello everyone, welcome back to our channel. Hello friends, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका cooking passion चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर के रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ गेहूँ के आटे से बना हुआ बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी nashta recipe share करूँगी। फ्रेंड्स, गेहूँ के आटे से बना है तो हेल्दी है, आप ट्राई कर सकते हैं इसको। जैसे हम रेगुलर पूरी पराठे खाते हैं तो बना सकते हैं। फ्रेंड्स, आप इसको ठंड में ट्राई करेंगे तो बहुत ही औसम लगेगा। और गेहूँ के आटा मैंने लिया जिससे हम रेगुलर रोटी बनाते हैं, एक कप छान कर लिया है और तीन मीडियम साइज़ के बॉयल आलू जिसे मैंने पोटैटो मैशर से मैश कर लिया है। आप कोई सलाद सब्जी भी डाल सकते हैं और ज़्यादा हेल्दी वर्जन बनाने के लिए जो आपके बच्चे नहीं खाते इसमें ऐड कर देंगे तो ईजिली खा लेंगे। स्वाद अनुसार नमक लिया है, नमक का टेस्ट आप अपने अकॉर्डिंग ही रखें। मैंने थ्री टेबल स्पून जितना ऑयल लिया, रिफाइंड ऑयल है, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया, एक बड़े साइज़ का प्याज मैंने फाइन चॉप करके लिया है और थोड़ी सी मैंने ये रोस्टेड मूंगफली ली है, हाफ टी स्पून अजवाइन, हाफ टी स्पून सफ़ेद तिल लिया है। आपके पास ना हो तिल तो स्किप कर सकते हैं। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून आमचूर पाउडर। आपके पास ना हो तो आप चाट मसाला, लेमन जूस का भी यूज कर सकते हैं चटपटा फ्लेवर देने के लिए। टू टीस्पून मैंने चिली फ्लेक्स ली है, आपके पास ना हो तो फाइन वाली का भी यूज कर सकते हैं। हाफ टी स्पून जीरा, इसमें मैंने वन पिंच हींग ऐड किया है। वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला, दो हरी मिर्च को फाइन चॉप किया। आप ज़्यादा तीखा नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं या बच्चों के लिए बनाए तो स्किप कर लें। हाफ टी स्पून मैंने धनिया सीड्स को क्रश करके लिया है, हाफ टी स्पून सौंफ लिया है। अब हम सफ़ेद तिल और अजवाइन को आटा में ऐड कर देंगे और वन थर्ड जितना नमक को भी ऐड किया जिससे फीका ना लगे। ऊपर का लेयर थोड़ा सा कटा हुआ धनिया और थोड़ी सी कसूरी मेथी भी क्रश करके डालेंगे। ये बहुत ही फ्लेवरफुल कर देगी नाश्ता को, फ्लेवर को इन्हेंस कर देगी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, जो बेसिक सामान आपके किचन में अवेलेबल होते हैं उसी से बनने वाले नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगा, इतना क्रिस्पी लगता है। और मैंने ऑयल डालकर अब इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, आप वनस्पति या घी का भी मोयन कर सकते हैं, मेल्ट करके उसको भी यूज कर सकते हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, बट मैं ऑयल से ही लगाऊंगी और मसल मसल के लगाएंगे जिससे अच्छे से आटे में मोयन हो जाए। फ्रेंड्स, चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो जिससे मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और देखिए, मैंने लड्डू बनाकर गिराया तो बिखरा नहीं, परफेक्ट है मोयन, इससे ज़्यादा मोयन आपको नहीं लगाना है। और अब हम नॉर्मल पानी डालकर इसका सेमी सॉफ्ट डो लगाएंगे, जैसे रेगुलर हम रोटी का आटा लगाते हैं। बहुत ज़्यादा हार्ड या बहुत ज़्यादा लूज नहीं लगाएंगे, बहुत ज़्यादा लूज लगाएंगे तो नाश्ता हमारा क्रिस्पी नहीं होगा और बहुत ज़्यादा हार्ड होगा तब भी नाश्ता हमारा क्रैक होगा। और देखिए, ऐसे सेमी सॉफ्ट है, थोड़ा सा ऑयल ऊपर से और लगा देंगे जिससे इसका लेयर ऊपर से क्रैक नहीं होगा और इसको रेस्ट पर रख देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। इतने हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। गैस ऑन करके मैंने कढ़ाई को रखा है, गैस फ्लेम हाई है और कढ़ाई में मैंने वन टेबल स्पून इतना ऑयल डाला। बहुत ज़्यादा ऑयल का आपको यूज नहीं करना है और ऑयल को गर्म होने देंगे। फिर आप जो रेगुलर ऑयल यूज करते हैं उसका यूज कर सकते हैं। गर्म होते ही सबसे पहले हींग जीरा को डाल देंगे।
धनिया सीड्स और सौंफ को डाल देंगे। इससे बहुत ही ज़्यादा हमारी स्टफिंग फ्लेवरफुल लगेगी और क्रैकल होने देंगे। उसके बाद हम इसमें कट की हुई हरी मिर्च को ऐड कर देंगे, जिससे हरी मिर्च थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगी और प्याज को भी, और थोड़ी देर इसको सौते करेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा इसका कलर नहीं डार्क करना, आपको ट्रांसलूसेंट होने तक ही इसको सौते करना है। और देखिए, सोडा सौते होने के बाद इसमें मैंने हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है और इसको भी मिक्स कर दिया जिससे इसका कच्चापन निकल जाए और मैंने आलू को भी ऐड कर दिया है। अब धनिया पाउडर, गरम मसाला और क्रश करके थोड़ी सी कसूरी मेथी को भी डाल देंगे, जिससे इसका फ्लेवर इन्हेंस हो जाएगा। आमचूर पाउडर को भी ऐड कर दूँगी। चट, चटपटा आप अपने फ्लेवर के हिसाब से ऐड करें आमचूर पाउडर को जितना आप पसंद करते हैं। और मूंगफली को ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपकी मूंगफली रोस्टेड ना हो तो आप पहले थोड़ा सा पहले मसालों के साथ में ऐड कर लें, जिससे रोस्ट हो जाएगी। या आप हरा मटर का भी यूज़ कर सकते हैं, कोई सलाद सब्जी भी डाल सकते हैं। और हाफ़ टी स्पून जितना मैंने इसमें चिली फ्लेक्स डाले हैं, तीखा अपने अकॉर्डिंग ही रखें और हरा धनिया भी ऐड कर दिया है। और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक को भी अब इसको मिक्स करते हुए हम थोड़ी देर भून लेंगे। फ्रेंड्स, आप हरी मटर या कोई सलाद सब्जी भी डालें जो आपके बच्चे नहीं खाते, इसमें ईजिली खा लेंगे, उनको पता भी नहीं चलेगा। और आप झटपट इसको बनाकर बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, जैसे आप पूरी पराठे देते हैं या फिर आपके घर में गेस्ट आने वाले हों तो आप पहले से इसको प्रिपेयर कर लें और टिफ़िन बॉक्स में करके रख लें। बस उनको फ्राई करके जस्ट आप टी के साथ में दे सकते हैं। बहुत ही औसम टेस्ट नाश्ता है ये। रियली आपकी तारीफ़ ज़रूर करेंगे सभी। और फ्रेंड्स, मैंने इसमें चिली फ्लेक्स भी ऐड किया है। फ्रेंड्स, आप पहले ही ऐड कर लें जब इसमें आप सफ़ेद तिल, अजवाइन सभी चीज़ें ऐड करें। इससे क्या होगा, नाश्ता हमारा ऊपर से भी बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल लगेगा। बट मैं भूल गई तो फ्रेंड्स मैंने बाद में ऐड किया। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे और साथ में इसको दोबारा से सॉफ्ट भी कर लेंगे। या फिर आपको नहीं डालना तो आप स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने सॉफ्ट कर लिया है और इसकी रेगुलर रोटी जैसे हम बनाते हैं उससे थोड़ा बड़ा सा हम डो लेंगे, क्योंकि हम बड़ा सा रोटी शेप में बेलेंगे और थोड़ा मोटा भी रहेगा तो इतना बड़ा मैंने लिया है और इसे मैंने आटे से डस्ट कर लिया है। आप मैदा भी लगा सकते हैं या फिर ऐसे बेल सकते हैं, ईजिली हो जाएगा बेलने में। बट मैंने थोड़ा सा डस्ट किया जिससे चिपके नहीं। और ये देखिए, मैंने बड़ी रोटी शेप में बेला है और इसकी थिकनेस देख सकते हैं, रेगुलर रोटी से थोड़ा सा मोटा है। आपको इतनी ही थिकनेस रखनी है और इसको अब हम पिज्ज़ा शेप में कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, हम इसे आठ भाग में डिवाइड करेंगे। रियली फ्रेंड्स, बहुत ही झटपट बनने वाला नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगा। विंटर में अगर आप ट्राई करेंगे, इतना बेसिक तरीके से बनने वाला ये नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगा। बहुत ही झटपट बन जाता है, जो किचन में आपके अवेलेबल होता है उसी से बन जाता है। देखिए, मैंने डिवाइड कर लिया है और थोड़ा थोड़ा हम पानी लगा देंगे इसके सभी किनारों पे। फ्रेंड्स, आप बहुत ज़्यादा पानी ना लगाएं, नहीं तो फिर आपको चिपकाने में भी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि बहुत ओवर पानी लगाने से भी प्रॉब्लम होती है। या फिर आप एक एक पीस में ही पानी लगाते जाएं और इसको प्रिपेयर करते जाएं। और देखिए, मैंने थोड़ा सा इसका साइड छोड़ कर मैंने वन टीस्पून जितना स्टफिंग रखिए फ्रेंड्स, आपका जितना बड़ा पीसेस लगे उसी हिसाब से स्टफिंग रख के बहुत ओवर ना रखें। और देखिए मैंने इसे पहले ऐसे किनारे में जोड़कर फिर इस पट्टी को उठाकर यहाँ पर ऐसे पिंच कर दिया है और इसे ऐसे अब चिपका देंगे। फ्रेंड्स बहुत ही ईजिली प्रिपेयर हो जाता है, एक बार में बहुत सारे नाश्ता बनकर तैयार हो जाते हैं एक साथ। आप देख सकते हैं जब आपके घर में बहुत सारे मेंबर हो और आपको ये नाश्ता बनाना हो तो बहुत ही झटपट आप बनाकर सभी को एक साथ ही सर्व कर सकते हैं। आपके घर में बर्थडे पार्टी हो, किटी पार्टी हो या वैसे भी कुछ भी छोटा मोटा ओकेशन हो तो आप इसको बनाकर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगा। और देखा जो बेसिक सामान है उन्हीं से बन जाता है। और आपको दूसरा बनाकर दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना झटपट बन जाता है। आप बच्चों को भी बता देंगे तो वो भी इसको ऐसे प्रिपेयर कर सकते हैं। ये देखिए कितना झटपट बनने वाला ये नाश्ता आपको इतना पसंद आएगा। रियली फ्रेंड्स आप ट्राई करेंगे तो इस इसका टेस्ट भूलेंगे नहीं। ये देखिए ऐसे हम सारे बना लेंगे। ऐसे ही आप बनाकर किसी टिफ़िन में करके आप इनको रख लें और जब भी आपके घर में गेस्ट आने वाला आप फ्राई करके दे सकते हैं या बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। चलिए फ्राई करने का प्रोसेस दिखाते हैं। गैस को ऑन कर लिया, कढ़ाई को रखा, उसमें मैंने रिफाइंड ऑयल डाला। गैस फ्लेम लो है और बिल्कुल लो टेम्परेचर पे ही हम डालेंगे। इससे क्या होगा, नाश्ता हमारा बहुत ही खस्ता बनेगा। ये देखिए बबल बिल्कुल नहीं आ रहा है और आपको पूरे प्रोसेस में गैस का फ्लेम लो ही रखना है और थोड़ी देर इसको फ्राई होने देंगे। उसके बाद आप एक एक करके स्पून से उनको पलटें और आपके कढ़ाई पैन में जितने ईजिली फ्राई हों उतने ही डालें, एक साथ ना डालें। और देखा आपने कितना झटपट बनने वाला बेसिक सामान से ये नाश्ता देखने में जितना अट्रैक्टिव, खाने में उससे कहीं ज़्यादा औसम टेस्ट है। और थोड़ी थोड़ी देर पे आप इसको उलटते पलटते रहें जिससे इनका कलर बराबर से गोल्डन आए और बराबर से क्रिस्पी हो, कहीं से ऐसा ना हो ज़्यादा डार्क लगे आपको। ये देखिए कितना देखने में अट्रैक्टिव लग रहा है और कितना बढ़िया गोल्डन कलर आ गया है। फ्रेंड्स ये फुल क्रिस्पी हो गए हैं। अब इनको हम एक्स्ट्रा ऑयल निकाल कर टिश्यू पर निकाल लेंगे और आपको प्लेटिंग करके दिखाते हैं। और आपको जब दोबारा से फ्राई करना हो तो बिल्कुल ऑयल का टेम्परेचर लो कर दें। अब दूसरा वैसे
ये देखिए फ्रेंड्स, आपको दिखाती हूँ कितना क्रिस्पी है। ये देखिए, और इसके अंदर स्टफिंग देखिए। आप इसे होममेड चटनी के साथ, केचप के साथ या गर्मा गर्म चाय के साथ खाकर इंजॉय करें। बहुत ही औसम टेस्ट है।
I hope friends मेरा गेहूं के आटे से बना हुआ nashtarecipe आपको पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक कमेंट भी करना। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thanks for watching my video.